ये कोई आनंद yadav आए हैं, इनको मैं ऐड करता हूँ। हाँ जी आनंद yadav, बताएं क्या कहना है आपका?
हेलो।
हाँ जी बताइए।
हेलो। हाँ, जातिवाद सही में नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं।
अच्छा, जातिवाद नहीं है कहीं पे?
हमारे ग्रंथों में, गीता में, वेदों में, उपनिषद में कहीं भी नहीं है।
नहीं है।
और नहीं।
अच्छा, आप yadav हैं?
हाँ।
आपके यहाँ शादी कौन कौन सी जाति में होती है?
अरे आप मतलब मैं ग्रंथों की बात कर रहा हूँ, आज ये सब मैनमेड है।
नहीं, ग्रंथ क्या होता है? आपका कौन सा ग्रंथ है? आपका कौन सा ग्रंथ है?
वेद है, उपनिषद है कि
एक भी yadav का लिखा हुआ, आपका थोड़े लिखा हुआ है वेद।
तो किसका लिखा हुआ है? आप ही बताइए।
किसका लिखा हुआ है बता दीजिए, कौन से yadav, कौन से yadav ने लिखा है वेद, बता दीजिए हमें। अनुवाद कौन से yadav ने किया है वेद का, यही बता दीजिए हमें।
ये ये सब नॉर्मल लोग नहीं करते।
एक एक अनुवादक बता दीजिए, एक अनुवादक बता दीजिए जिन्होंने वेदों का अनुवाद किया हो।
अरे वेद पहली बात तो बुक नहीं है, वो अपुरुष है, मतलब वो मनुष्य ने, परमात्मा ने अपुरुष मतलब ये वेद पुरुष नहीं है, ये अप, अप नहीं है, उसमें वर्ण सिस्टम का है जो कर्म।
क्या है? वेद में जाति जातिवाद नहीं है वेद में? नहीं है तो तो yadav, अच्छा वंश है, तो आपके yadav में कौन से जाति में शादी होती है?
अरे आज का जमाना कैसा, गीत पढ़ते नहीं है उन लोग, सीधे डायरेक्ट आ जाते हैं, लेकिन हमारे ग्रंथों
मतलब yadav लोग वेद नहीं मानते हैं? आपके yadav लोग वेद नहीं मानते हैं?
में उन लोग को पढ़, पढ़ते ही नहीं ना, कम पढ़ते हैं।
अच्छा, पढ़ते हैं, आता है उनको संस्कृत आती है वे- अ, yadav लोगों को?
अरे मैं बोल रहा हूँ नहीं पढ़ते ज्यादा उन लोग, आजकल है जातिवादी फैला है, लेकिन हमारे भगवानों
नहीं, संस्कृत आती है? मैं पूछ रहा हूँ yadav जो समाज है उनको संस्कृत आती है?
मैं बोल रहा हूँ ये मैनमेड है, हमारे भगवानों ने जातिवाद नहीं कभी किया, मतलब श्री कृष्ण श्री राम ने जातिवादी नहीं।
अरे तो आपके भगवान, आप कृष्ण को मानते हैं?
हाँ मानता हूँ।
आप बताइए, आप कृष्ण को मानते हैं, आप बोल रहे हैं कि आपकी जो है कृष्ण की फिर बात नहीं मानते हैं। आपके कृष्ण ने जातिवाद नहीं किया है, आप ये कह रहे हैं?
कहाँ किया है?
अच्छा, कृष्ण ने जातिवाद नहीं किया है तो आपके yadav लोग फिर तो जातिवाद नहीं मानते होंगे, क्योंकि कृष्ण को मानते हैं सभी लोग।
देखिए ये मैं बोला है कल।
या आपने कृष्ण की बात को ही नहीं मानते हैं?
हाँ उन लोग नहीं मानते
क्या चीज नहीं मानते? कौन कौन से जाति में आपके यहाँ शादी होती है yadav लोगों की?
कि वह। देखिए अगर ये पर्सनली ये मतलब किसी इंडिविजुअल पे डिपेंड नहीं है, अगर वो yadav किसी सिंह से प्यार करता है, तिवारी से करता है तो उसमें कर लेते हैं, नहीं तो नहीं करते हैं। ज्यादा करके इन लोग जातिवाद है तो yadav का yadav में ही होता है, अगर लव अफेयर है तो अलग बात है।
yadav, yadav का yadav में होता है, आप यही कह रहे हैं ना?
हाँ अगर अगर लव अफेयर है तो फिर अलग बात है।
अच्छा, तो अब ये बताइए, जब yadav का yadav होता है, आप कह रहे हैं कि कृष्ण जो है वो आपके भगवान लोग जातिवाद नहीं किए हैं, yadav लोग yadav में कर रहे हैं, कृष्ण yadav में शादी किए थे?
पहली बात उस टाइम वर्ण सिस्टम था, वर्ण जाति था ही नहीं।
तो आप जाति क्यों मानने लगे? किसने आपको जातिवाद की शिक्षा दी? आप तो कृष्ण को मानने वाले हैं, फिर जातिवाद आपको कौन सिखा दिया जातिवाद करना?
मैं नहीं मानता हूँ, मैं मैं पर्सनली नहीं मानता हूँ। हेलो, मैं पर्सनली नहीं मानता हूँ।
अरे आप पर्सनली नहीं मानते हैं ना, लेकिन आप जिस कम्युनिटी को कह रहे हैं उसका तो आप पूरा ठेका ले रहे हैं ना। या तो आप कह दीजिए कि आप ब्राह्मण हैं, yadav बन के आए हैं, सीधे कह दीजिए। पूरा yadav समाज की जब बात कह रहे हैं कि आप yadav हैं, आप बोल रहे हैं कि पूरा yadav समाज जो है कृष्ण को मानता है, तो जब कृष्ण जो हैं उनकी शादियाँ जब आप दिखा रहे हो कि वो जातिवाद नहीं मानते थे, तो पूरा yadav समाज काहे जातिवाद मान रहा है?
हाँ।
वो क्यों अपनी ही जाति में शादी कर रहा है? पूरे आप किसमें आते हो? कौन से वर्ण में आते हो?
ठीक है, हो गया। अब मैं बोलता हूँ, मेरे ग्रंथ जातिवाद नहीं करते, पहली बात।
आप कौन से वर्ण में आते हो? अरे आपके ग्रंथ, आपका कोई ग्रंथ ही नहीं है। एक yadav समाज का आप नाम बता दीजिए, एक yadav भाई का नाम बता दीजिए जिसने वेद का अनुवाद किया हो या गीता का ही भाष्य किया हो। आप नाम तो बता दीजिए।
वेद वेद अनुवाद ऐसे नहीं होता है, आचार्य सेवा करनी पड़ती है।
मतलब आप ये कहते हो कि जितने भी yadav लोग हैं उनको संस्कृत नहीं आती है?
अरे भाई आप क्या, आपका कोई, मैं क्या बोल रहा हूँ आप क्या समझ रहे हो? मैं बोल रहा हूँ जातिवाद हमारे
नहीं नहीं नहीं, आप आप ये बताइए, आप ये बताइए जा, जातिवाद क्या होता है? जातिवाद यही होता है ना कि जब आप एक कम्युनिटी बना लेते हो और उस कम्युनिटी बना के उसी में शादी विवाह करने लगते हो, अपनी कम्युनिटी से बाहर किसी दूसरी कम्युनिटी पे शादी विवाह नहीं करते हो, अरेंज मैरिज नहीं करते हो, कहते हो कि वो दूसरी जाति है, हम अपने ही जाति में, यही तो जातिवाद है। तो आप ये बताओ हमें कि आप कह रहे हो कि आपके भगवान ने जातिवाद नहीं किया, आप कह रहे हो हम उसी भगवान को मानते हैं, आप कह रहे हो हमारा स्क्रिप्चर जो है, हमारे जो ग्रंथ हैं वो भी जातिवाद नहीं मानते, आप फिर भी आप जातिवाद मान रहे हो। अब यहाँ तो ही बात है, या तो भगवान आपके वो नहीं है, या ये जितने भी धर्म ग्रंथ है वो आपके नहीं है, या फिर आप झूठ बोल रहे हो। क्योंकि जब उसी धर्म ग्रंथ को मान रहे हो, उसी भगवान को मान रहे हो, कह रहे हो कि वो लोग मानते ही नहीं थे, या फिर आप जातिवाद मान रहे हो। अब दोनों में से एक बात सही होगा, या तो आप yadav नहीं हो, या फिर ये आप झूठ बोल रहे हो, यही दो बात है।
बात पहली बात सुनो सुनो, हेलो, मैं क्या बोल रहा हूँ।
हम्म, बिल्कुल सुनेंगे, बताएँ। हम्म।
हाँ, श्री कृष्ण जातिवाद नहीं की बात नहीं की थी, वर्ण सिस्टम की बात की थी। और मैं पर्सनली नहीं,
अरे भाई, तो आप वन सिस्टम को मानते हो?
हाँ मानता हूँ।
क्या है उसमें, क्या चीज है उसमें, जरा बता दो हमें।
उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य है।
तो आप कौन से वर्ण में आते हो?
अगर मैं समझो मैंने वेद वेद पढ़े, उपनिषद पढ़े तो मैं ब्राह्मण हूँ। अगर मैं अगर मैं रक्ष, कि आर्मी में हूँ कि रक्षा करता हूँ तो क्षत्रिय हूँ। अगर मैं बिजनेसमैन हूँ, ये हूँ, वैश्य में आता हूँ।
अच्छा।
और यही सब है, अपने कर्म और क्वालिटी पे डिपेंड करता है।
अच्छा, तो आप yadav में ये कहना चाहते हो कि पूरा yadav जो समाज है उसके अंदर ही चारों वर्ण आता है, जिसमें कोई yadav जो है वेद पढ़ लेगा तो ब्राह्मण हो जाएगा, कोई नहीं पढ़ेगा लड़ाई झगड़ा करने लगेगा तो वो क्षत्रिय हो जाएगा, और कोई व्यापार करने लगेगा तो वैश्य हो जाएगा, और जो कुछ नहीं कर रहा है उन तीनों की सेवा कर रहा है, दूध और दही बेच रहा है तो वो शूद्र हो जाएगा।
हम्म।
मतलब ये पूरा yadav समाज ही कंप्लीट वर्ण व्यवस्था को फॉलो कर रहा है, आप ये कह रहे हो?
हाँ। <laughs> मैं बात कर रहा हूँ मेरे ग्रंथ, मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरे ग्रंथ बोलिए।
हाँ जी। ना, अरे आप आप अपने सुनिए ना, ग्रंथ व्रंथ, अरे कहाँ ग्रंथ में पढ़े हैं, हम प्रैक्टिकली बात करेंगे ना। ग्रंथ में तो बहुत कुछ लिखा है, कौन पढ़ रहा है कौन, आप ही खुद कह रहे हो कि हमारे लोग पढ़ते ही नहीं है, तो हम ग्राउंड की बात कर लेते हैं ना, पूरे ग्राउंड लेवल पे बात कर लेते हैं।
हाँ हाँ।
आप बताओ कि क्या वर्ण व्यवस्था आपके yadav लोग जो है इस चारों वर्णों को फॉलो करते हैं, कौन से वर्ण में आते हैं yadav समाज?
प्रैक्टिकली कोई नहीं फॉलो करता है ज्यादा।
मतलब आप ही- अभी तो आप कह रहे थे कि आपके धर्म ग्रंथ फॉलो करते हैं, अब कह रहे हो कि कोई नहीं फॉलो करता है।
मेरे धर्म ग्रंथ बोलते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली कलयुग में कोई नहीं फॉलो करता है, मैं ये बोल रहा हूँ।
हम्म? एक- नहीं, कलयुग क्या होता है? तो जब नहीं फॉलो करता है तब आप क्यों धर्म ग्रंथ पकड़े हुए हो?
और क्या मालूम है क्या अपने इन,
जब कोई फॉलो नहीं कर रहा है, अच्छा, कौन फॉलो करता है, जरा यही बता दो।
हम्म,
yadav समाज नहीं फॉलो करता है धर्म ग्रंथ, तो फॉलो कौन करता है, यही बता दो आप हमें।
ज्यादा करके कोई नहीं करता है, पहली बात जो एकदम वेद पढ़ते हैं वही करते हैं, नहीं तो और ज्यादा कोई नहीं करता है।
कौन, अच्छा वेद पढ़ता कौन है, कौन वेद पढ़ता है, जरा यही बता दो हमें। वेद जो है कौन व्यक्ति पढ़ता है, वही आप बता दो ना हमें, एक बार तो बता दो कौन पढ़ता है।
और ये इंडिविजुअल पर्सन पे वो करता है, इंडिविजुअल पर्सन पे डिपेंड करता है कौन पढ़ता है कौन नहीं पढ़ता है।
आप आर्य, अच्छा ये बताओ, आपको कौन सा समाज अच्छा लगता है, शंकराचार्य वाला या दयानंद सरस्वती वाला या गायत्री परिवार?
मेरे को दोनों नहीं अच्छा लगता है।
अच्छा, दोनों अच्छा नहीं लगता है। तो आप ये कहना चाहते, अच्छा आप वेद को मानते हैं, लेकिन वेद तो, वेद आप कैसे मानते हैं, वेद पढ़ा है आपने?
मैं वेदों को मानता हूँ। हाँ कुछ लाइनें पढ़े लेकिन गीता पढ़े है।
आप कह रहे हो कि आप वेद को मानते हो, फिर कह रहे हो कि आप गीता मानते हो। भाई आप बार बार यहाँ पे जितनी बार आए आपने यही चीज कहा कि आप जो है वेदों को मानते हो, वेदों को मानते हो, हैं?
क्योंकि
अब कह रहे हो कि आप पढ़े भी नहीं हो।
अरे तो गीता वेदों का सारांश है।
बिना बिना पढ़े आप लोग कैसे आए, क्या है गीता, क्या है?
वेदों का सारांश गीता में, वेदों का सारांश गीता में ही है। वेद जो है ना उसका पूरा का छोड़ के वो गीता में डाला हुआ है।
अच्छा वेदों, ये तो बड़ा खतरनाक आपने जानकारी हमें दे दी कि उसका पढ़ के उसमें जानकारी दिया हुआ है। ये कौन आपको समझाया है कि वेदों का सार है?
ये भगवान श्री कृष्ण ने खुद ही बोला है कि वेदों को पढ़ो, ओम गा- जाप करो, गायत्री मान जाप करो।
हम्म। अच्छा।
बहुत जगह बोला है गीता में।
अच्छा।
हाँ।
अच्छा जी, तो अब एक काम करते हैं ना, अच्छे से चर्चा कर लेते हैं हम लोग। पहले तो आप ये बताओ कि जो yadav समाज है उसका कितना पुराना इतिहास है, इतिहास में कब वो, उसके कितने राजा हुए हैं जिन्होंने वेदों को मान्यता दी है, या जो आपकी गीता जो है उसकी मान्यता दी है। कोई तो सबूत होगा ना yadav राजाओं का।
मैं बात हम लोग आज की बात, बात करते हैं कि हमारे ग्रंथों को गलत
अरे तो आज तो कह रहे हो कि कलयुग में, आप तो कह रहे हो कि कलयुग में कोई है नहीं। मैं अभी आपसे पूछा कि एक yadav का नाम बता दो जिन्होंने एक भी ब्राह्मणी ग्रंथ का अनुवाद किया हो, तो आप नाम नहीं बता रहे हो, फिर कह रहे हो आपका ग्रंथ है। आप जो है, वेद का सार मनुस्मृति है, गीता नहीं है।
वेद वेद ऐसा वेद
जो वैदिक जो है ना, तो सुन लीजिए आप आप सुनिए, आप सुनिए, आप ध्यान से सुनिए इस चीज को।
सुनिए वे, सुनिए वेद वेद
वेदों का सार जो है मनुस्मृति है, गीता नहीं है। आपके जो वेद मानने वाले लोग हैं, आप जिस गीता 700 जो श्लोक का आप गीता लेके घूम रहे हो, उसको उन्होंने खारिज कर दिया। सिर्फ 70 श्लोक को कहा कि ये सही है, और 630 श्लोक को रिजेक्ट कर दिया कि ये हमारे वेदों के विरुद्ध है, गीता हमारे वेदों के विरुद्ध है, यह कह के उन्होंने खारिज कर दिया है। आप जाके ध्यान से स्टडी करो, आर्य समाज में जाओ, वेद को प्रमुख मानता है, उसने रिजेक्ट कर दिया गीता को, कहा कि सिर्फ जो है 70 श्लोक सही है, बाकी सब वेद विरुद्ध है। आप कह रहे हो कि वेद के सपोर्ट में है। मेरा ये प्रश्न भी नहीं है, मैं आपसे सीधे ग्राउंड पे पूछता हूँ कि अगर आप वेद को मान रहे हो, गीता को मान रहे हो, तो भाई एक सबूत तो हमें दे दो कि कृष्ण आपका पूर्वज हैं, तो उन्होंने वेद कहा था या गीता कहा था, पहले यही कंफर्म कर दो। कृष्ण ने क्या कहा था, कृष्ण जो है उन्होंने क्या कहा था, वही एक बार कंफर्म कर दो। आप वेद दिया था या आपको गीता दिया था, दिया क्या था?
कृष्ण ने ज्ञान ज्ञान दिया था किसका?
परमात्मा को पाने का गीता गीता में और वो के थ्रू वेदों के थ्रू और उपनिषद के थ्रू समझे कि नहीं?
हम्म, अच्छा जी। बताइए। वेदों और उपनिषदों के थ्रू कृष्ण ने दिया था। कृष्ण का कोई सबूत है? एक भी सिंगल सबूत है कृष्ण का?
<laughs> आप बदलने में बड़ा फास्ट है क्या? बता दिया तो कि- अब सब
अरे सुनिए, एक मिनट एक मिनट। आप क्या सोच रहे हो कि आप एक शब्द बोल दोगे और आप जीत गए? ये नहीं होता है। आप जो शब्द बोल दोगे तो आपको उस चीज का एविडेंस देना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कि आपसे किसी ने पूछा कि पानी कौन बरसाता है, आपने कह दिया इंद्र, तो आपसे पूछा जाएगा ना कि भाई इंद्र जो है उसका सबूत है कि नहीं है, कैसे बरसाता है। अब आपको तो मैंने जवाब दे दिया, मैं जीत गया मैं जीत गया, ये नहीं होता है आनंद yadav. थोड़ा सा अपडेट हो जाओ। आप यहाँ डिबेट करने आए हो ना, तो डिबेट में एक आईक्यू लेवल होना चाहिए। आप क्या सोच रहे हो कि कोई भी उठ के यहाँ चला आया, कुछ भी एक दो शब्द बोल दिया, हंसने लगा, ऐसे नहीं होता है। अगर आपको यहाँ पे समय चाहिए डिबेट के लिए, आप चाहते हो कि प्रॉपर डिस्कशन, तो अभी तक आप एक भी नहीं जवाब दे पाए। आपने कहा वेद का, आपके वेद में कृष्ण की हत्या की बात आई है, ठीक है। जितने ब्राह्मणी ग्रंथ हैं वहां पे yadav लोगों को हमेशा नीचा दिखाया गया है, तो उसका भी आप अभी तक समाधान नहीं दे पाए कि भाई आपके धर्म ग्रंथों में नीचा क्यों दिखाया गया है। अगर आप ऊंचे थे तो कृष्ण को तो वो हत्या की बात कह रहा है कृष्ण। दूसरी बात कि आपके जो उसका सार है, वेदों का सार है, जिसके आधार पर पूरा ब्राह्मण धर्म चलता है, जैसे गीता आपका पर्याप्त नहीं है। अगर किसी को भी बताना होगा कि जीवन यापन कैसे करें तो आपका गीता खोल के नहीं बता सकता, क्योंकि उसमें नहीं लिखा हुआ है कि आपका नामकरण कैसे होगा, शादी विवाह कैसे होगा, मरोगे तो क्या होगा, किसको बुलाओगे, कैसे रिश्तेदारी निभाओगे, शादी विवाह में बच्चों के लिए क्या करो, कुछ नहीं लिखा उसमें। तो वो आपके जीवन की व्यवस्था नहीं है अगर ब्राह्मणी व्यवस्था मान रहे हो तो। वेदों में भी वो सारी बातें नहीं लिखी हुई हैं, उसमें भी केवल यज्ञ हवन यज्ञ हवन कुछ कुछ फालतू फालतू बातें लिखी हैं। अगर आपको पूरे ब्राह्मणी व्यवस्था को चलाना है तो आपको मनुस्मृति उसके लिए है, और जो आपको नीचा दिखा रही है। आप बार बार बोल रहे थे वेद वेद ना, मनुस्मृति चैप्टर टेन का पहला श्लोक देखो, कहता है इसे ब्राह्मण ही वेद को पढ़ावे, अन्य कोई न पढ़ावे। अब आप बताओ, आपने कह दिया कि आपके जो yadav लोग हैं वो चारों काम करते हैं, ब्राह्मण भी होते हैं, क्षत्रिय वैश्य शूद्र भी होते हैं, तो शूद्र yadav जो होगा उसको तो आप पढ़ाओगे ही नहीं। कहाँ गए आनंद yadav? उसको तो आप पढ़ाओगे ही नहीं, तो वो वेद ही नहीं पढ़ेगा।
भाई मेरी बात सुनो, पहले मेरी बात सुनो।
हाँ बताइए। हम्म बताएं।
गीता, वेद और उपनिषद, ये तीनों को मैं ऑथेंटिक मानता हूँ।
हम्म। नहीं ऑथेंटिक है वो, नहीं ऑथेंटिक है, नहीं ऑथेंटिक, मनुस्मृति ज्यादा ऑथेंटिक है।
मनुस्मृति को इतना नहीं मानता।
इन तीनों किताब जिसका आप नाम लिए हो ना इसमें, अरे सुन लीजिए आप मेरी बात पहले, ध्या- एक मिनट, आपको पता ही नहीं है जिन तीन की किताबों का हवाला दे रहे हो उसमें आपके दैनिक जीवन की बात ही नहीं लिखी है।
नहीं है।
आप एक जगह मुझे बता दो कि इन तीनों किताब में से कहाँ पे नामकरण की बात आई है, बता दो मुझे।
आप बात
शादी विवाह कैसे करें इसकी बात कहाँ आई है?
पहली बात तो मैं उसकी बात नाम कर श्री राम श्री कृष्ण को बुरा मत दिखाइए अपने चैनल पे, मैं बस इतना बोल रहा हूँ।
हम्म। हम्म। क्या क्या दिखाएं?
श्री राम और श्री राम और श्री कृष्ण को बुरा मत दिखाइए, क्योंकि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है।
क्यों?
ये इंसानों ने जातिवाद बनाया है, उन्होंने हमेशा वर्ण सिस्टम का
ये आप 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 एक आप ये कह रहे हैं कि राम कृष्ण को गलत नहीं दिखाएँ, हम तो कह ही रहे हैं कि हम गलत नहीं दिखाएँगे, हम तो गलत वैसे भी नहीं दिखाते हैं। एक जगह आप बता दीजिए जहाँ गलत दिखाया हो मैंने, हम तो कभी गलत ही नहीं दिखाते हैं। बता दीजिए क्या गलत दिखाते हैं?
जातिवाद ना हमारे भगवानों ने नहीं बनाया है, ये इंसानों ने बनाया है ये पहली बात।
ये इंसानों ने नहीं बनाए हैं, आपके ही मनु महाराज हैं, इन्होंने बनाए हैं। ये आप जो है ना अरे आपके आपके मनु महाराज ने बनाए हैं और आपके गीता कृष्ण ने बनाए हैं, समझ रहे हैं ना?
नहीं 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 इंसानों का ये मनु लालची लोगों ने बनाया है। अरे भाई आप समझते नहीं हो ये गीता मैं क्या बोल रहा हूँ ये सब ना मनुस्मृति अभी कुछ कुछ साल पहले बनाए है हमारे भगवानों ने जाति नहीं वन सिस्टम
हुँ। हुँ। कौन कौन बोल दिया कौन बोल दिया? अरे आपके कृष्ण के पहले राम थे, राम के पहले मनु थे, आपको पता नहीं है? वंशावली आप पढ़े हो ना? वंशावली आप पढ़े हो कि नहीं पढ़े हो? हैं जी?
ने नहीं बोला वो मनु भगवान बड़े थे।
आप वंशावली वंशावली पढ़े हो ना? ये बताओ इक्ष्वाकु वंश में राम आते हैं कि नहीं आते हैं?
एक बात बताओ आपने एक भी सवाल का जवाब नहीं दिया पूरा नहीं लिखा है।
नहीं, नहीं, आप मुझे आप आप नहीं, नहीं, आप नहीं दे रहे हो। आप 1 मिनट, आपने क्या कहा कि मनुस्मृति आप में नहीं आती है। आपको अपनी वंशावली नहीं पता है, भाग काहे रहे हो? आपकी वंशावली ये है कि ब्रह्मा का पुत्र जो है मनु है और मनु का पुत्र इक्ष्वाकु। इक्ष्वाकु के वंश में आपका राम आता है और राम के बाद कृष्ण आते हैं। समझ रहे हो ना? आपका पूरा ये वंशावली है, आप वंशावली से नहीं भाग सकते। तो आपका जो कृष्ण जो ये जो गीता लिखे हैं, वो भी पूरी मनुवादी किताब है। पूरी वही वर्ण व्यवस्था की बात करती है और उसी वर्ण व्यवस्था को बहुत अच्छे से मनु ने उससे पहले दे दिया है। तो आप अपने किताब से नहीं भाग सकते ना। आप क्या सोच रहे हो कि आप जो है आओगे अपनी स्वेच्छा से कह दोगे कि ये किताब वो किताब, ऐसे नहीं चलेगा। अरे आपके मनुस्मृति से तो पढ़ के आपका एक एक सिंगल शादी विवाह भी नहीं होता है। आपके शादी विवाह में मैं गारंटी देता हूँ कि आपके यहाँ कौन-सा मंत्र पढ़ा जाता है, ज़रा बताइए तो हमें। गीता का कौन-सा मंत्र पढ़ा जाता है शादी विवाह में? नामकरण में बच्चे का नामकरण होता है, घर में पूजा पाठ होता है, गीता का कौन-सा मंत्र पढ़ा जाता है, ज़रा बता दो हमें।
आप आप बहस किस बात के लिए कर रहे हो? जातिवाद के लिए। मैं बस ये क्लियर कर रहा हूँ।
आप तो जातिवाद ही जातिवाद ही बोल रहा हूँ कि जिस किताब का आप नाम ले रहे हो, वो किताब ही नहीं, जो किताब सबसे प्राइमरी है, जो लोगों के घर में बसी हुई है, जिसके कारण जातिवाद फैला है, वो मनुस्मृति है। हुँ।
मनुस्मृति बाद में कुछ लालची लोगों ने लिखा कलयुग में उसको हमारे भगवानों ने नहीं।
कौन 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 लालची लोग? अरे तो आपका गीता तो मनुस्मृति के बाद लिखी गई है। आपकी गीता जो है मनुस्मृति के बाद लिखी गई है।
मनुस्मृति में कुछ ऐड किया गया है। अरे बहुत
नहीं तो आपका गीता भी ऐड किया गया है। आपका गीता तो भूल गया था ना। आपका गीता जो है आपका ये कह रहे हो ना कि बाद में लिखी गई है, ये पढ़ो ये क्या लिखा है। ये 92 नंबर श्लोक ज़रा आप पढ़ो तो, 92 नंबर श्लोक।
आप ना आप ना वेद वेदों में उपनिषद में और गीता में एक भी एक भी एक भी
अरे भाई उसमें तो तीनों में आप बता दो कि कहाँ पे नामकरण दिया है बच्चा का।
आप मनुस्मृति को लेकर बैठ सकते हैं।
आप सुनो ना मेरी, आप काहे नहीं सुन रहे हो मेरी बात? आपकी जीवन शैली मनुस्मृति से चल रही है, तो आप क्या कह रहे हो जातिवाद जीवन स जीवन शैली जिससे चलती है उससे फैलता है। अ, आप क्या कह रहे हो कि नहीं हम उसकी बात ही नहीं करेंगे, हम तो बात करेंगे हम दूसरी चीज़ की।
गीता आप मुझे बता दो कि आपके यहाँ शादी में, गीता में भी जातिवाद है, वेद में भी है, उपनिषद में, सब में है, लेकिन मैं तभी उस पर बात करूँगा जब आप मुझे ये साबित कर दोगे कि आपके यहाँ जब शादी होती है तो आपके यहाँ कौन सा मंत्र पढ़ा जाता है। क्या गीता का मंत्र पढ़ा जाता है? पहले ये कंफर्म करो आप। गीता का एक भी मंत्र शादी में पढ़ा जाता है?
अरे वैदिक मंत्र पढ़ा जाता है।
क्या पढ़ा जाता है?
वैदिक वैदिक मंत्र।
कैसे वैदिक पढ़ देगा? तो ये 92 नंबर श्लोक जरा पढ़ें तो क्या लिखा हुआ है?
अरे मैं नहीं पढ़ता हूँ।
92 नंबर श्लोक। नहीं नहीं पढ़े ना, पढ़ना पड़ेगा आपको।
मैं नहीं पढ़ता।
अरे नहीं पढ़ना तो हम पढ़ के सुनाएँगे। आप भाग कैसे रहे हो? आप ब्राह्मणी व्यवस्था को मान रहे हो, पूरा ब्राह्मण मनुस्मृति को मान रहा है। अब मनुस्मृति उठा के गीता का माचिस की डिब्बी आपको पकड़ा दी, आप सोच रहे हो कि वो आपकी किताब हो गई। ये पूरा मनुस्मृति आपका है। सुनो ये ध्यान से क्या लिखता है, 92 नंबर। ये कहता है मांस लाख और नमक बेचने से ब्राह्मण शीघ्र ही पतित हो जाता है और दूध बेचने से तीन दिन में ही शूद्र हो जाता है। तो ब्राह्मण कह रहा है कि ब्राह्मण सबसे सर्वश्रेष्ठ है, अब वो अगर दूध बेच देगा तो शूद्र हो जाएगा, और आप आप तो अगर दूध बेच रहे हो तो आपको तो ऐसे ही शूद्र बना दिया। तो जो किताब, जो मनु जो है मनुस्मृति लिख रहा है और जो बोल रहा है कि ब्राह्मणों को पढ़ाने का अधिकार है, वही ब्राह्मण आपका मनुस्मृति लिखता, वही गीता लिख रहा है, वही वेद लिख रहा है। आप सोच रहे हो कि उसमें से ये किताब उठा के काम आपका नामकरण इससे होता है, आपका जीवन, आप घर में काम कजिया क्रिया जो होगा सारा चीज इसमें दिया हुआ है। कौन कौन सा काम करेगा, कौन वर्ण क्या काम करेगा, सारा चीज इसमें दिया है। आप सोच रहे हो कि इसी की बात नहीं करेंगे और किसी और की बात करेंगे, तो आप मुझे दिखा दो ना। ये तो मैंने मनुस्मृति आपको सैंपल के तौर पे दिखाया, अब मैं आपकी गीता खोलता हूँ। आप गीता हो ना, वेद तो आप पढ़े ही नहीं हो, तो गीता ही खोल लेते हैं। आइए वो भी खोल के देख लेते हैं। आपने कहा कि आपके गीता में जातिवाद नहीं है, यही यही कहा ना आपने कि गीता में जातिवाद नहीं है, यही स्टेटमेंट है ना? हाँ जी।
चैप्टर फोर वर्स थर्टीन क्या लिखा है?
अच्छा देख लेते हैं, वो भी वो भी देख लेते हैं।
चैप्टर फोर वर्स उधर क्वालिटी और कर्म की।
पहले ये बताओ, सब दिखाएँगे, पहले अपना वर्ण बताओ, कौन से वर्ण में आते हो? पहले आप अपना वर्ण बताएँ, कौन से वर्ण में आते हैं?
मैं अभी मेरा वर्ण है ब्राह्मण, मीन्स एक टाइप का अगर ज्ञान ले रहे हो, वेदों को पढ़ रहे हो, गीता को पढ़ रहे हो, तो इसका मतलब आप ब्राह्मण हो।
हम्म। आप ब्राह्मण हो तो आप आनंद आप आनंद yadav क्यों लिखे हो?
इसको समझ।
आप आनंद दुबे चतुर्वेदी लिखो ना, आपके उपनिषद में दिया हुआ है कि जो एक वेदों का ज्ञाता हो, जो दो वेदों का ज्ञाता हो, जो तीन वेदों का ज्ञाता हो, उसका ये ये नाम होगा, त्रिवेदी, चतुर्वेदी, द्विवेदी, है ये नाम आया हुआ है ना।
लेकिन सुनिए सुनिए, एक मिनट, एक मिनट।
आप yadav क्यों लिखे हुए हो? जब अगर आप वेदों के ज्ञाता हो तो जो आपके उपनिषद नामकरण दिया है उसके अनुसार करो ना आप। हम्म।
दुबे चतुर्वेदी कहाँ लिखा है वेदों में? वेदों में दुबे चतुर्वेदी थी।
अरे अरे देख लीजिए, ये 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 देख लीजिए, ये ये देख लीजिए, नए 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 नवेले आए हैं। अरे भाई आप उपनिषद सीरीज मेरी नहीं देखे हो क्या? वीडियो नंबर 63, 64 उपनिषद की सीरीज नहीं देखे हो? उसमें लिखा हुआ है कि जो एक वेद पढ़ेगा, जो दो वेद पढ़ेगा, जो तीन वेद पढ़ेगा, वो क्या होता है? वो होता है द्विवेदी, चतुर्वेदी, त्रिवेदी, इस पूरा लिखा हुआ है।
आप पढ़ के नहीं आए हो, बोल रहे हो वेदों में, अभी वेद उपनिषद गीता, इसीलिए मैंने कह दिया कि पहले अपना एक किताब, आप खुद बहुत रहे हो, मनुस्मृति खोल दिया आपकी पूरी जीवन शैली, तो वहां से आप भाग गए गीता पे, गीता खोल दिया तब भाग रहे हो वेद उपनिषद। आप जो है पहले वेद नहीं पढ़े हो, एक किताब पर टिको पहले आप। अगर आप ये कह रहे हो कि आपका ये किताब है, गीता आपकी किताब है, तो इसी पर टिके रहो, भागो मत। अब गीता खोलने पर आप इधर उधर भाग रहे हो, ऐसे नहीं चलेगा ना कि आप बार बार किताब बदल रहे हो। मेरे पास इतना समय थोड़े है कि आप एक किताब कहो वो किताब खोलते रहूं, ऐसे नहीं होता है। आप एक किताब पकड़ लिए हो, अगर आप मानते हो कि गीता ही आपकी किताब है तो गीता पे ही अब बात चलेगी, ठीक है ना। ऐसे नहीं है कि आप कहीं पे भी भागते रहोगे। तो आप पहले चेक कर लो कि आपको क्या करना है। कुछ पॉइंट्स दिखा ही देता हूं मैं, ताकि आपका कंफ्यूजन भी दूर हो जाए। ये जो है आपका उपनिषद, आप बोल रहे हो ना कि कहाँ पे द्विवेदी त्रिवेदी लिखा हुआ है, वही निकाल रहा हूँ, दिखाता हूँ मैं कहाँ लिखा हुआ है। आप लोग अपनी एक भी किताब पढ़ते नहीं हो और ना किताब पढ़ के आके या दूसरे से बात करते हो कि कहाँ पे क्या लिखा हुआ है। वैसे आपके कौन से धार्मिक ग्रंथ में, तब तक जब तक निकालता हूँ तब तक ये बता दो, कौन से धार्मिक ग्रंथ में लिखा है कि आपका सरनेम yadav लिखना है? yadav लोग जो है वो अपना सरनेम yadav लिखेंगे।
और कौन से वेदों में, ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, अथर्ववेदा में लिखा है कि ब्राह्मण का जात?
आप पढ़े हो, आप पढ़े हो चारों वेद?
हाँ पढ़ा है किधर भी वेदों में सबसे मेन इम्पोर्टेंट।
चारों वेद पढ़े हो? आप पढ़े हो चारों वेद? मैं पूछ रहा हूँ चारों वेद पढ़े हो?
हाँ पढ़ा, ये पढ़ा हूँ कि किधर भी नहीं लिखा ब्राह्मण का सरनेम।
चारों आप अरे किधर नहीं, ऐसे काम नहीं चलेगा। देखो आप जो पढ़े हो उसी पे चलो, आप बहुत बदल रहे हो। अभी उपनिषद की बात चली तो आप भागने लगे वेद पे, फिर वेद की बात चलाऊंगा तब इधर। वेद में तो आपके कृष्ण की हत्या की बात लिखी है, जिस कृष्ण के नाम पर आप आए हो, मैं जानता हूँ कि आप ब्राह्मण हो, यहाँ जबरदस्ती yadav बन के आए हो, सब मैं जानता हूँ कहानी आपकी। लेकिन यहाँ पे आप जो बात कह रहे हो, पहले एक चीज पर टिको, ऐसा नहीं है कि आप बार बार टॉपिक बदलते रहोगे। एक कूद के इधर कूद के उधर, सब जानते हैं कि आप ब्राह्मण हैं, आप नकली यहाँ बन के आए हो। yadav समाज के जो भी लड़के हैं सबको पता है अच्छी तरह से कि क्या चीज है। आप वेद की बात करोगे तो वेद ही खोल के मुझे दिखा दो, वेद जो है उसी का मैं खोल दो ना, उसी का वेद का मंडल एट खोल दो, मंडल एट का नाइन्टी सिक्स सूक्त खोल के दिखा दो मुझे। अगर वेद पे बात करोगे तो कोई एक चीज तैयार करो, ये नहीं है कि बार बार आप बदल रहे हो, ऐसे नहीं चलेगा। जब देखो तब ये टॉपिक बदल दिया, वो टॉपिक, गीता खोल दिया, ये बोल रहे हैं कि भाई इनका जो गीता है वो ये है, इनका उपनिषद जो है, उपनिषद ही खोल देता हूं मैं। हम्म, ये बोल रहे थे कि इनके उपनिषद में जातीय व्यवस्था नहीं है। ये देख लीजिए, इनकी उपनिषद, उपनिषद खोलता हूँ, गीता से तो ये भाग रहे हैं, इनकी उपनिषद ही खोल लेते हैं ना, ये पहले इन्हीं से मांग लेते हैं, नहीं तो ये रोने लगेंगे, मैं दिखाऊंगा तो तुरंत रोने लगेंगे। हाँ जी, आप आप, आप उपनिषद, आप उपनिषद ओपन करके दिखाओ मुझे, मैं जो बोल रहा हूँ वो ओपन करके दिखाओ।
गीता में किधर जातिवाद है?
उपनिषद जो है, छांदोग्य उपनिषद का चैप्टर फाइव जो है वो ओपन करो। छांदोग्य उपनिषद।
आप भाई गीता में जातिवाद दिखा ही नहीं पाए।
आप गीता
देखिए, ये देखिए ये देखिए फिर से ये भाग गया ये। अभी उपनिषद बोल रहा है कि उपनिषद में कहाँ लिखा है कि चतुर्वेदी द्विवेदी कहाँ लगाना है। अब उपनिषद खोला तो ये फिर से कूद के भाग रहा है गीता पे। भाई ऐसे नहीं चलेगा आपका, आप खोल के दिखा दो ना, आप गीता खोलो मैं दिखा रहा हूँ। जातिवाद कूट कूट के भरा है आपका जातिवाद। आपका चैप्टर 18 का 41 श्लोक जो है गीता का वो भरा हुआ है, लेकिन उससे पहले अब उपनिषद दिखाऊंगा मैं। अब खोल रहा हूं, जब खोल रहा हूं ये देखिए यू टर्न मार के भाग रहा है। भाई इतना इतना धूर्तता यहाँ पे नहीं चलती है, ठीक है ना। या, यहाँ पे इतनी धूर्तता आप करोगे ना तो नहीं टिक पाओगे फिर। यहाँ पे किसी एक पॉइंट पर टिकना है, वहां पे टिक लो। इनका छांदोग्य उपनिषद जो है उसका चैप्टर 5 का 10 सूक्त जो है 7 नंबर जो श्लोक है, क्या कह रहा है? जो अच्छे काम करते हैं वे ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य इन अच्छी योनि जातियों को प्राप्त होते हैं, और जो अशुभ काम करते हैं वे कुत्ते, शुअर या चांडाल योनि जाति में प्राप्त होते हैं। अब सवाल यह है कि अच्छा कर्म और बुरा कर्म क्या है, समझ रहे हैं ना भाई? अच्छा कर्म और बुरा कर्म क्या है भाई, कहाँ गई है? अब वेद वेद न चिल्लाएं।
हाँ अच्छा कर्म मीन्स क्या?
हाँ बताइए क्या है अच्छा कर्म?
परमात्मा की भक्ति करना, हर दिन यज्ञ करना, हर दिन ओम जाप करना, गायत्री।
हैं? अच्छा, कहाँ? अच्छा, आप करते हो?
हाँ मैं करता हूँ।
अच्छा, तो आपके कर्म अच्छे हो गए?
हाँ हर वो एक दिन से नहीं होता है, वो जिंदगी भर के लिए करना होता है।
आपके कर्म अच्छे हो गए ना? अच्छा, अच्छा जिंदगी भर, तो जिंदगी भर आप किए हो तो आपके अच्छे कर्म तो अच्छे हो गए।
हाँ हो गए।
अच्छा, तो आप अब क्या बन गए हो, ब्राह्मण बन गए हो?
ये सर्टिफिकेट कोई देगा नहीं मुझे ब्राह्मण बनने का, परमात्मा ने स्वयं बोला है।
अरे भाई यहाँ तो लिखा है, प्रमाता नहीं, यहाँ लिखा हुआ है यहाँ पे कि जो अच्छे काम करते हैं वे ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य इन अच्छी योनि जातियों में प्राप्त होते हैं। शूद्र की बात नहीं आई है, लेकिन ब्राह्मण आपको तो शूद्र कह रहा है ना, ब्राह्मण तो कह रहा है कि दूध बेचने वाला शूद्र होता है। अब यहाँ पे आगे लिखा है कि जो अशुभ काम करते हैं वे कुत्ते, सुअर या चंडाल योनि में होते हैं। तो आइए अच्छे, आइए जरा बताओ तो हमें अशुभ कर्म क्या है?
अरे भाई। <laughs> अशुभ मतलब मांस खाना। शुभ मतलब मांस खाना, मांस मांस नहीं खाने को बोला है परमात्मा ने।
अच्छा, ये अशुभ काम है। हम्म। मांस खाने के लिए।
हम्म, परमात्मा ने
अच्छा, मान लेते हैं कि कोई कोई नंगी लड़की नहा रही हो तो उसके कपड़े उठा लेना ये किस श्रेणी में आएगा? अच्छे कर्म में आएगा, बुरे कर्म में आएगा?
बुरे कर्म में।
हैं?
बुरे कर्म।
बुरे कर्म में। तो कृष्ण फिर तो बहुत बुरा कर्म कर दिए थे। वो तो नहा रही थी लड़कियां, उनके कपड़े उठा के लेके भाग गए। ये तो बहुत बुरा काम।
वेद व्यास महाभारत में ऐसा लिखा है।
हाँ, कैस, कैसा लिखा है?
वेद व्यास महाभारत में दिखाइए प्रूफ मुझे, अभी के अभी प्रूफ दिखाइए वेद व्यास महाभारत में ऑथेंटिक।
अच्छा, देखिए देखिए, ये देखिए ये देखिए ये देखिए भाई, आपका कृष्ण की जो लीला है ना वो भागवत पुराण में आती है, महाभारत में तो जबरदस्ती चेपा गया है। महाभारत का मुख्य किरदार कृष्ण नहीं है। आप जबरदस्ती कहानी मत घुसेड़िए इधर उधर। आप बताएंगे हमें कहाँ लिखा है, आप डिसाइड कर देंगे कि इसमें ही मुझे दिखाइए। ये सारे धर्म ग्रंथ आपके हैं, जहां लिखा है वहां से मैं दिखाऊंगा। आप नहीं डिसाइड करेंगे कि आप जिसमें कह रहे हैं उसमें मैं दिखाऊंगा। जब सारे के सारे धर्म ग्रंथ, ये देख लीजिए ये बंदा को, ये कैसे पलटी मार रहा है। ये बंदा आप कह रहा है कि अब महाभारत में ही दिखाइए। अरे भाई, जहां पे लिखा है वहां से दिखाएंगे कि जहां कहोगे वहीं से दिखाएंगे। पूरे भागवत पुराण को जितना भी yadav समाज है वो कहते हैं कि भागवत पुराण तो मेरा बड़ा अच्छा है, उसमें कृष्ण की ही बातें हैं, पूरा कृष्ण के ही डेडिकेटेड है। ये बंदा अब कह रहा है कि महाभारत, अरे भाई महाभारत में कृष्ण को अलग से घुसेड़ा गया है।
आप सही से रिसर्च क्रिटिकल स्टडी नहीं किए हो महाभारत का। धर्मानंद कोशाम्बी, डीडी कोशाम्बी, उन्होंने बहुत क्रिटिकली रिसर्च करके बोला कि महाभारत जो है उस कहानी को 22-23 जितने भी तिरसठ लगभग जातक कथाओं को जोड़ा गया, कृष्ण का किरदार अलग से घुसेड़ा गया है वहां पे। कहानी ही नहीं थी उसमें, कुछ मिल ही नहीं रहा था। वो दो घरों की लड़ाई थी, तीसरा एक मुखिया बन के उसमें घुसेड़ा गया। अच्छा, कृष्ण का वर्ण कौन सा था, जरा यही बात कर लेते हैं। नहीं, पहले ये तो देख लीजिए, इन, ये बता नहीं पाए, यहाँ शूद्र की बात नहीं है कि शूद्र जो है वो कौन सा काम करेगा। ये बोल रहे हैं कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य यही तीनों जो हैं अच्छी जाति को प्राप्त होंगे, अच्छा काम। अशूद्र की बात ही नहीं है, यानी शूद्र जो है ये जो अशुभ काम करते हैं यानी शूद्र ही करते होंगे और कौन करेगा, तो वे कुत्ते, सुअर या चंडाल योनि में प्राप्त होते हैं। यानी कि यहाँ पे देख लीजिए इनका पूरा का पूरा उपनिषद भी जो है जातिवाद की बात कर रहा है। और यही नहीं, वेद भी कह रहा है मुंह से ये पैदा हुए हैं। इनका मंडल टेन जो है उसका नाइन्टी जो सूक्त है उसका बारहवां जो मंत्र है वो भी यही बात कहता है कि ब्राह्मण मुंह से पैदा हुआ, अब शूद्र जो है पैर से पैदा हुआ, लिखा हुआ है उसमें बकायदे। तो आप जो है इतनी कहानी नहीं बना सकते हैं। अब आपका कृष्ण जो है अगर कपड़े लड़की का लेके भाग गया तो बुरा कर्म हो गया, तो क्या वो अगले जन्म में कुत्ते, सुअर या चंडाल योनि किस में जन्म लिए थे, जरा बताएं हमें, किस योनि में जन्म लेंगे? आनंद yadav बताएं। कृष्ण जो हैं अगर वो लड़की का कपड़ा, हाँ देंगे ना, बिल्कुल देंगे, बिल्कुल देंगे, लेकिन ये भाग कह रहे हो, महाभारत पे क्या भाग रहे हो अभी?
प्रूफ दीजिए ना मुझे वेद व्यास महाभारत से।
अभी देख लीजिए इनकी, इनके भागने की कला देख लीजिए। ये बंदा पहले क्या कहा कि हमको प्रूफ दिखाइए, हमने मनुस्मृति खोला। फिर ये बंदा गीता पे भागा, गीता मैंने खोला। मैंने पूछा वेद पढ़े हो, करा नहीं पढ़ा, तो मैंने वेद नहीं खोला। फिर उपनिषद पे गया, उपनिषद खोल दिया, तो अब महाभारत पे भाग रहा है। भाई मैं भगा दूंगा यहाँ से, इतना भागोगे ना तो भागते ही रह जाओगे, मैं साथ में मैं भी भगा दूंगा इधर से। ये जो खोला हूँ, जो मैंने पूछा कि अशुभ कर्म क्या होता है, लड़कियां नहा रही हों उनके कपड़े लेके भाग जाना, इन्होंने कह दिया कि वो अशुभ काम है। तो इनका उपनिषद, इसी उपनिषद के आधार पे गीता, गीता का उपदेश दिया इनके। ये कहते हैं कि इनका भगवान जो है उपनिषद के आधार पर, ये कहा भी था इन्होंने शुरू में कि गीता का उपदेश दिया। तो भाई कृष्ण ने जब ये काम कर दिया कि लड़कियों के कपड़े लेके भाग गया, तो वो कुत्ते, सुअर या चंडाल योनि किस योनि में जन्म लिए, ये बताओ हमें, उनका कौन सा जन्म होगा फिर बताएं भाई।
अरे भाई आप ऑथेंटिक वेद महाभारत से मुझे प्रूफ दिखाओ ना, कहाँ मना कर।
अरे ऑथेंटिक, ऑथेंटिक फिर महाभारत भाग रहे हो, यहाँ बात उपनिषद की चल रही है, महाभारत की बात ही नहीं चल रही यहाँ पे। यहाँ पे बात चल रही है आपकी उपनिषद की, कि यहाँ पे उपनिषद में जब कह दिया गया अशुभ कर्म, तो आपको ये दिखाना पड़ेगा और आपको बताना पड़ेगा कि कृष्ण जो है किसमें जन्म लिए, कौन सी योनि में जन्म लिए। या तो फिर ये कह दो कि कृष्ण ने कभी कपड़े ही नहीं चुराए। आपके जो कृष्ण हैं उनकी जो रचना हुई है महाभारत में संपूर्ण रचना नहीं है, आपको पता होनी चाहिए। महाभारत में संपूर्ण रचना, उनकी पूरी कहानी जो है पुराण है और ब्रह्मवैवर्त भागवत पुराण वहां से आती है पूरे उनके जीवन की लीला। महाभारत में सिर्फ उनका एक पक्ष दिखाया गया है कि हाँ उन्होंने शादी कर ली, बीच में गए थे आए थे, वो दिया है। उनके जीवन की पूरी लीलाएं जो हैं वो भागवत पुराण में आई हैं। तो कहानी मत बनाइए मुझे यहाँ, या फिर ये कह के दिखा दीजिए कि yadav समाज जो है बहिष्कृत करता है, भागवत पुराण को बहिष्कृत कर दिया है, ये मुझे प्रूफ करके दिखा दीजिए, फिर मैं आपको बात करना उस पर हटा दूंगा। कह दीजिए कि आपका वो जो भागवत पुराण है उसको बहिष्कृत कर दिया है yadav समाज ने, बोल दीजिए मुझे।
मैं कर
क्या भागवत पुराण नहीं, आप कैसे ठेका ले लोगे पूरे समाज का?
वो मैं yadav मैं कर रहा हूँ ना।
अभी तो जब मैंने पूछा आपसे कि वर्ण व्यवस्था मानते हो, कौन से मानते हो, तो आप कह रहे हो कि हम इंडिविजुअल मानते हैं, फिर ठेका कैसे ले लिए?
आपके पास प्रूफ नहीं है ना वेदव्यास महाभारत, ये सब हुआ नहीं?
यहाँ सब मेरे मेरे पास पूरा प्रूफ है, आप कहानी मत बनाओ मुझे। मेरे पास पूरा ए टू जेड प्रूफ है, इस पर स्ट्रीम करके भी बैठा हुआ हूं मैं, आप कहानी मत बनाओ मुझे। अभी अभी आपके कृष्ण की कई कहानियां हैं, एक कहानी तो अभी आपको दिखाता हूं, आपके कृष्ण की एक लीला जो है अभी दिखाता हूं मैं, वो भी दिखाऊंगा मैं, पूरा स्ट्रीम करके बैठा हूं, आपको क्या लग रहा है कहानी चल रही है। ये इनका जो है, इनका एक दिखाता हूं मैं, इस पर आप देख लीजिए, यहाँ पे यू टर्न हो गए, इस पॉइंट पे भी ये बंदा जो है यू टर्न मार के भाग गया। अब एक पॉइंट लाते हैं, कुब्जा का ले आते हैं। ये है इनके कुब्जा का, भगवान का कुब्जा और अक्रूर जी के घर जाना। कहाँ गए ये? हाँ जी मिस्टर आनंद yadav, अब जरा बताएं मुझे कि ये क्या कहानी है भगवान कुब्जा के घर जाने का। ये कुब्जा और कृष्ण के बीच में क्या चक्कर था?
<laughs> ये कौन से कहाँ से उठाए है?
अब कह दो कि ये भी ऑथेंटिक नहीं है, ये आपके श्रीमद् भागवत पुराण है।
कहाँ से उठाया वो?
कह दो कि अब अरे भाई आपके श्रीमद् भागवत पुराण है, क्या श्रीमद् भागवत पुराण नहीं है?
अरे भाई मैं दस बार बोला हूँ, दस बार।
आप आप श्रीमद् भागवत पुराण बाइस कर बाइकट कर दिया है क्या? आप बोल दो कि आपकी आवाज कट रही है, एक मिनट। आप इस चीज का मुझे सर्टिफिकेट दिखा दो कि पूरे समाज ने भागवत पुराण को बाइकट कर दिया है और उसका स- वो सर्टिफिकेट रखा है। जितने घरों में कृष्ण की लीलाएं चलती हैं, जितने घरों में कृष्ण की लीला ही इसी के आधार पर चलती है भागवत पुराण के। अरे पूरे कृष्ण लीला ही भागवत पुराण के आधार पर चलती है, आप कहानी कर रहे हो यहाँ पे आनंद yadav, आप डिसाइड करोगे? कृष्ण की पूरी कृष्ण लीला, उनका जन्म से लेके जितनी लीलाएं हुई हैं, रास लीलाएं हुई हैं, हर चीज इस किताब के आधार पर चलती है। आप नहीं डिसाइड करोगे, जहां से जो चीज आ रही है वही डिसाइड होगा। समझ रहे हो ना? कहानी मत बनाओ। अभी खोल दूंगा अ, महाभारत खोल दूंगा तो वहां पे भी फंस जाओगे, वहां पे भी आपके बड़े नियोग नियोग चले हुए हैं, वहां पे भी बहुत शादियां हुई हैं। लेकिन मैं अब इससे ज्यादा किताब नहीं चेंज करने वाला। चार पांच टॉपिक खोला और इस बंदे ने हर जगह एक किताब खोलने पर भाग रहा है, हर एक किताब खोलने पर भाग रहा है। और यहीं से आप देख सकते हैं, अब इनका मैं कुब्जा प्रेम पढ़ा देता हूं मैं कृष्ण की। ये देखिए, इनके भगवान जी जो हैं, एक कृष्ण जी जो हैं, ये बता रहे थे ना, ये कहानी गढ़ रहे थे, ये देख लीजिए, जरा ध्यान से देखिए इनका। भगवान जो हैं ये कृष्ण कुब्जा के घर जाते हैं, कुब्जा के घर जाते हैं और जाने के बाद से उसे क्या करते हैं कि उनके साथ उनका एक भक्त उद्धव जी भी जाता है। फिर ये क्या करते हैं कि वो आती है, पूरे सज धज के आती है, और इनका उद्धव जी जो है वहीं नीचे यहाँ पे राइट साइड में देखिए, सम्मान से उनका दिया हुआ आसन छूकर धरती पर बैठ गए। अपने स्वामी के सामने उन्होंने आसन पर बैठना उचित न समझा। फिर भगवान श्री कृष्ण सच्चिदानंद स्वरूप होने पर भी लोकाचार का अनुसर अनुकरण करते हुए तुरंत उसकी बहुमूल्य सेज पर जा बैठे। अब वो सेज पे बैठ गए, अब वो जो है नीचे जमीन पे बैठ गया उद्धव। तब कुब्जा स्नान अंगरास वस्त्र आभूषण हार गंध इत्र आदि तांबूल और सुधाशव आदि से अपने को खूब सजाकर लीलामयी लजीली मुस्कान तथा हाव भाव के साथ भगवान की ओर देखती हुई उनके पास आई। अब इसके बाद से क्या कह रही है, कुब्जा नवीन मिलन के संकोच से कुछ झिझक रही थी। देखिए मिलन के लिए आई थी, पहले प्रॉमिस हुआ था, कृष्ण कहे थे कि हाँ तुमसे मिलन करूंगा, मैं आऊंगा, कंस का जा रहा हूँ हत्या करने, हत्या करके मर्डर करके उसके आता हूँ, फिर तुम्हारे पास ही आऊंगा। तो अब जाते हैं उसके पास। अब क्या कह रहे हैं, कुब्जा नवीन मिलन के संकोच से कुछ झिझक रही थी। तब श्याम सुंदर कृष्ण ने उसे अपने पास बुला लिया। नीचे उद्धव बैठा हुआ है वहीं पे इनका चेला, अब बुला लिया और उसके कंकड़ से सुशोभित कलाई पकड़कर उसको अपने पास बैठा लिया। बताइए, उसका पकड़ के बैठा लिया अपने बगल में, और वहीं पे नीचे उनका चेला उद्धव बैठा हुआ है। अच्छा, उसके साथ क्रीड़ा करने लगे। अब भैया क्रीड़ा, ये कौन सा क्रीड़ा होता है कि आप किसी महिला के घर जाइए, उसका कलाई से पकड़ के आपने बगल में बैठा लीजिए, उसके साथ क्रीड़ा करने लगे, कौन सा होता है? और सुनिए, परिचित कुब्जा ने इस जन्म में केवल भगवान को अंगराग अर्पित किया था, उसी एक शुभ कर्म के। अब इस एक शुभ कर्म के कारण, ये देखिए लिखने वाले कितने घटिया लोग हैं कि ये कह रहे हैं कि अंगराग दी थी तो उसके एवज में उसके साथ वो क्रीड़ा कर रहे हैं। फलस्वरूप उसे ऐसा अनुपम अवसर मिला कि कुब्जा भगवान श्री कृष्ण के चरणों को अपने काम संतप्त हृदय, वक्षस्थल और नेत्रों पर रखकर उन्हीं दिव्य सुगंध लेने लगी। बताइए, वक्षस्थल पर इनके पैर रख के दिव्य सुगंध लेने लगी और इस प्रकार उसने अपनी हृदय की सारी आधी व्याधि शांत कर ली। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वक्षस्थल से सटे हुए आनंद मूर्ति, ये ध्यान से देखिएगा इस चीज को, ये क्या लिख रहे हैं। आधी व्याधि शांत कर ली, वक्षस्थल से सटे हुए आनंद मूर्ति प्रियतम श्याम सुंदर का अपनी दोनों भुजाओं से गाढ़ आलिंगन करके कुब्जा ने दीर्घकाल से बढ़े हुए विरह को शांत कर लिया, विरह ताप को। तो ये कृष्ण की बातें जो हैं इनके धर्म ग्रंथों में लिखी है, लेकिन ये व्यक्ति आनंद ब्राह्मण जो है यहाँ पे आके हमसे कह रहा है कि आप कृष्ण की, राम की जो किताबों में लिखा है वो मत दिखाइए। लेकिन इस व्यक्ति में इतनी हिम्मत नहीं है कि ये किताबें जहाँ छप रही हैं, दसम स्कंद है भागवत पुराण का, और घरों घरों में वाचन चल रहा है, जितने बाबा ढाबा हैं जो रा-, राधे कृष्ण राधे कृष्ण कर रहे हैं, यही किताब का रेफरेंस देते हैं। अब बैठ के कृष्ण लीला कराते हैं, घर में पूजा पाठ कराते हैं, भागवत पुराण कराते हैं। भाई इस बंदे में इत-, इस ब्राह्मण आनंद ब्राह्मण में इतनी हिम्मत नहीं है कि जाके उनको कह सके आ ये सब गंदी गंदी बातें जो हैं लिखी हुई हैं, सोचिए बच्चों पे या लोगों पे क्या इसका, अ, इफेक्ट पड़ेगा, साइड इफेक्ट पड़ेगा। तो आनंद ब्राह्मण आप जाके अपने धर्म ग्रंथ में जो किताबें लिखी हैं ना उन पे जाके बात कीजिए। और जिस दिन आप तैयार होके आइएगा, गीता पे डिबेट करनी है तो गीता पे ही लेके आइएगा, ज-, महाभारत पे करनी है तो महाभारत पे लेके आइएगा। ये नहीं कि बीच में कूद के गीता खोल रहा हूं तो उपनिषद, उपनिषद खोल रहा हूं तो महाभारत, महाभारत खोल रहा हूं तो फिर मनुस्मृति, मनुस्मृति तो वेद, ये नहीं चलेगा यहाँ पे।
अरे मैं भाई आप
ठीक है ना? एक एक चीज आप यहाँ पे ध्यान दो, कभी गए हो इस किताब पे? उठाया है सवाल? ये जो लिखा है, गए हो कभी इनके प्रकाशन पे?
मैं पुराण को नहीं मानता हूँ मैं पुराण को नहीं मानता हूँ मैं पुराण को नहीं मानता हूँ।
इन प्रकाशन पे गए हो? आप नहीं मानते हो तो हम क्या करें? तो हम क्या करें? हम क्या करें इसका? आप नहीं मानते हो तो। आपके मानने से किताब बंद हो गया क्या? कृष्ण के नाम पे किताब बिक रहा है, वहां पे जाके ये सारी चीजें लिखी हुई सब लोग पढ़ रहे हैं, घर घर में भागवत पुराण हो रहा है। अरे आप नहीं मानते हो तो हम क्या करें? आपका ठेका लिए हैं क्या हम? हैं? आप समाज का ठेका लिए हो? आप इंडिविजुअल हो, नहीं मानते हो तो जाके इनसे सवाल करो कि कैसे ये किताब में लिखे हैं। हमसे कहानी मत बनाओ कि आप नहीं मानते हो, चलो यहाँ से। ये नहीं मानते हैं। अरे आपके नहीं मानने से ये किताबें बंद हो गई है क्या? अरे हमें कहानी पढ़ाने की हम क्या दिखाएं क्या नहीं दिखाएं? जाके इनको कहो, इनको बंद कराओ यहाँ से। जब तक ये समाज में इस तरह की बातें लिखी रहेंगी, ये दिखी रहेंगी, लोग दिखाते रहेंगे। घर घर में ये सारे बाबा ढाबा जो है पुराण लिखवा पढ़ा रहे हैं और भागवत कथा करा रहे हैं। आइए हमसे आके बता रहे ये नहीं मानते हैं, ये नहीं मानते हैं। अब पूछ दिया मैंने, एक शब्द पूछ दिया कि भाई एक बता दो कि समाज के लोग जो हैं काहे नहीं अं- अंतर्जातीय विवाह कर रहे हैं, तो जवाब नहीं है। कौन से वर्ण में आते हैं इनका इनके पास जवाब नहीं है। कहानी बना रहे हैं, ये मानते हैं ये नहीं मानते हैं। जो किताब खोल दो वो नहीं मानते हैं, दूसरी किताब इनके लिए खोलो। तो भाई सीधी सी बात है, आप जो है जहाँ पे जो लोग यहाँ पे आ रहे हैं, ये ब्राह्मण व्यक्ति था, मैं पहले बता दूं, कोई भी गलतफहमी में ना रहे कि ये कोई yadav व्यक्ति थे, समझ रहे हैं ना? इस गलतफहमी में कोई भी ना रहे। आजकल इन सब का षड्यंत्र चल गया है। ये क्या करते हैं, कभी yadav बन के आ जाएंगे, कभी राजपूत बन के आ जाएंगे, क्षत्रिय बन के आ जाएंगे, ये सब के सब ब्राह्मण है, पूरा का पूरा इनका गैंग है ये।